आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ Veg Thali की रेसिपी, जिसे बनाने में मुझे 40 मिनट्स लगे हैं और इसमें बहुत सारी मैंने ट्रिक्स भी बताए हैं। इस वीडियो को पूरा एंड तक देखिए। अगर ये मेरी रेसिपी आपको अच्छी लगे फ्रेंड्स, लाइक करिएगा और कमेंट करके बताइएगा। जो मेरे चैनल पर नए हैं उनसे मैं यही रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करिए। सबसे पहले हम दाल बना लेते हैं। यहाँ पे मैंने लिया है हाफ कप अरहर की दाल, उसे अच्छे से वॉश कर लेंगे। अभी देखिए दाल को मैंने वॉश करके प्रेशर कुकर में डाल दिया है। अभी इसमें मैं डेढ़ कप पानी ऐड कर दे रही हूँ और हाफ टमाटर को मैंने मीडियम साइज़ के टमाटर को इस तरह से बारीक चॉप करके ऐड कर दिया है। ये भी एक ट्रिक है, टमाटर आप जब भी दाल बनाएं उसके साथ डाल दें तो उससे बहुत अच्छा फ्लेवर आ जाता है। और इसमें हल्दी पाउडर मैंने डाल दिया है हाफ टी स्पून और नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड कर दीजिए। अब प्रेशर कुकर का लीड लगा के मैंने गैस पे रख दिया है। चार सीटी आने तक इसका वेट करेंगे और साथ ही साथ अब बना लेते हैं जीरा राइस। जीरा राइस बनाने के लिए मैंने प्रेशर कुकर को गर्म कर लिया है। अब एक बड़ा चम्मच मैंने घी ऐड कर दिया है। राइस मैंने लिया है एक कटोरी, इसे अच्छे से वॉश कर लेंगे। अभी देखिए घी गर्म हो गया। अभी मैं इसमें दो इलायची और एक थोड़ा सा जावित्री और एक स्टार मैंने डाल दिया है, इससे अच्छा फ्लेवर आता है। और जीरा डाल दिया है वन टेबल स्पून। अभी इसमें राइस भी डाल देती हूँ। मैंने बासमती राइस लिया है, इसे अच्छे से चला लेंगे। अब पानी डालेंगे, जितना हम चावल लेंगे उसका डेढ़ गुना हमें पानी डालना रहता है। तो डेढ़ कटोरी मैं इसमें पानी ऐड कर देती हूँ चावल में, जिससे कि जीरा राइस अच्छे से बन जाएगा। इसका भी लीड लगा के हमें एक सीटी आने तक का वेट करेंगे। जब तक हमारा राइस बन रहा है तब तक हम आटा लगा लेते हैं। आटा को डो हमें सॉफ्ट बनाना है। मैं नमक भी ऐड कर दे रही हूँ आटे में। अच्छे से इसे मिला लेंगे और डो अच्छा सा बना लेंगे। देखिए डो भी मेरा बन गया है, इसे साइड में मैं रख देती हूँ। और कुकर में एक सीटी आ गया है, गैस को मैं ऑफ़ कर देती हूँ। राइस भी बन गया है मेरा। ठंडा होने के लिए छोड़ देते हैं। तब तक मैं गोभी आलू की सब्ज़ी बनाने के लिए मैंने सब्ज़ी को कट कर लिया इस तरह से। इसका भुजिया मैं बनाऊँगी। अभी ये देखिए कुकर ठंडा हो गया प्रेशर कुकर, इसका मैंने लीड खोला। देखिए जीरा राइस कितना अच्छा बना है, बिल्कुल ही रेस्टोरेंट की तरह। इसमें थोड़ा सा धनिया पत्ता ऐड कर देंगे, इसका और भी अच्छा फ्लेवर आ जाएगा। बना लेते हैं गोभी की सब्ज़ी। इसमें मैंने सरसों तेल ऐड किया है कढ़ाई में। अब इसमें मैं ऐड करती हूँ वन टेबल स्पून जीरा। जीरा को अच्छे से तड़कने देंगे। अब इसमें मिर्ची को ऐड कर दे रही हूँ, एक मिर्ची लिया है मैंने। तेल मैंने ज़्यादा ऐड किया क्योंकि गोभी आलू की सब्ज़ी क्रिस्पी बनेगी तो बहुत अच्छा लगेगा खाने में। इसे अच्छे से फ्राई करेंगे मीडियम फ्लेम पे। गोभी आलू की सब्ज़ी में जो थोड़ा सा जब क्रिस्पीपन आ जाता है तो बहुत ही टेस्टी लगता है दाल चावल के साथ खाने में। अब इसमें मैं ऐड कर देती हूँ हल्दी पाउडर वन टेबल स्पून।
वन टेबलस्पून धनिया पाउडर और half tablespoon red chilli powder मैं ऐड कर दे रही हूँ और थोड़ा सा सब्ज़ी मसाला भी ऐड कर दे रही हूँ। सबको अच्छे से मिला लेंगे। अभी इसमें नमक ऐड कर देते हैं, अपने टेस्ट के अनुसार आप ऐड कर सकते हैं। इसे भी अच्छे से मिला देंगे। इसे बनाने में टेन टू फिफ्टीन मिनट्स लगे। तो देखिए गोभी आलू की सब्ज़ी बन गई है। अभी दाल भी बन गया है। अब बना लेते हैं matarpaneer की सब्ज़ी। तो मैं पनीर मैंने लिया है 200 ग्राम। इसे बनाना बहुत ही आसान है, बहुत ही ट्रिक के साथ मैं बताऊंगी matarpaneer किस तरह से आप बनाएं कि फटाफट बन जाए और ज़्यादा झंझट भी ना रहे। matarpaneer भी मैं प्रेशर कुकर में बनाऊंगी ताकि वो जल्दी से बन जाए। तो देखिए कुकर में मैंने तेल को गर्म कर लिया अच्छे से। इसमें तेज़पत्ता डाला है एक और एक ग्रीन चिली को डाला है। अभी मैं दो बड़े साइज़ के प्याज को बारीक चॉप करके इसमें ऐड कर दे रही हूँ और इसे अच्छे से फ्राई करेंगे तब जब तक कि इसका गोल्डन ब्राउन कलर ना हो जाए। इसमें मैं नमक भी ऐड कर दे रही हूँ ताकि प्याज जल्दी से गल जाए। फटाफट हमें बनाना है। तो इसी तरह से मैं सब्ज़ी बनाती हूँ ताकि जल्दी बन जाता है और पीसने उसने का झंझट भी नहीं रहता है। तो देखिए प्याज का कलर धीरे धीरे चेंज हो रहा है। अभी मैं इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देती हूँ दो चम्मच। इसे भी अच्छे से मिला लेंगे। अब इसमें मसालों को ऐड कर दे रहे हैं। तो मैंने वन टेबलस्पून हल्दी पाउडर ऐड किया है, वन टेबलस्पून धनिया पाउडर, टू टेबलस्पून सब्जी मसाला मैंने ऐड कर दिया है। अब इसमें मैं ऐड करती हूँ काश्मीरी लाल मिर्च हाफ टेबल स्पून। इसे अच्छे से मिला लेंगे, मसालों को अच्छे से भूनेंगे। तो देखिए तेल अलग हो गया। अभी इसमें मैं थोड़ा सा टमाटर और हरी मिर्ची का प्योरी डाल देती हूँ, इससे टेस्ट बहुत बढ़िया आता है। इसे भी अच्छे से मिला लेंगे। matarpaneer की सब्ज़ी जब तक गाढ़ी ना हो तब तक मज़ा नहीं आता खाने में। इसे और गाढ़ा बनाने के लिए मैं यहाँ पे एक टमाटर इस तरह से चॉप करके ऐड कर दे रही हूँ। इससे सब्ज़ी बहुत गाढ़ी बन जाती है और बहुत अच्छा टेस्ट भी आता है। तो matarpaneer सब्ज़ी बनाने के लिए मैंने दो टमाटर यूज़ किया है। मसाला को फ्राई करने में कम से कम फाइव मिनट्स तक आप फ्राई करिए, तब तक अच्छे से फ्राई हो गया है। देखिए अब इसमें मैं पनीर को भी ऐड कर दे रही हूँ और मटर को भी ऐड कर दे रही हूँ। इसे भी अच्छे से मिला लेंगे। कुछ मिनट के लिए इसे भी अच्छे से फ्राई कर लेंगे। तो है ना बहुत ही आसान से ट्रिक कि इस तरह से अगर आप बनाएंगे बहुत जल्दी बन भी जाएगा पनीर और टाइम नहीं लगेगा। अब इसमें मैं पानी को ऐड कर दे रही हूँ। पानी आप अपने अकॉर्डिंग ऐड कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे वन कप पानी लिया है। अब इसमें नमक ऐड कर देती हूँ। इसे अच्छे से मिला के कुकर का लीड लगा देंगे। जब तक पनीर बन रही है तब तक मैं दाल को फ्राई कर लेती हूँ। तो दाल फ्राई करने के लिए मैंने घी इसमें ऐड किया। घी गर्म हो गया तो मैंने लहसुन मिर्चा और जीरा का तड़का लगा दिया है। टमाटर मैंने पहले से ऐड किया था दाल में और प्याज मुझे अच्छा नहीं लगता इसलिए मैंने प्याज को नहीं ऐड किया है। आप चाहें तो प्याज को ऐड कर सकते हैं। अभी ऊपर से मैं धनिया पत्ता को ऐड कर दे रही हूँ। हो गया मेरा दाल फ्राई अच्छे से।
अब चलिए रायता बना लेते हैं। रायता बनाने के लिए मैंने लिया है एक कटोरी दही। इसमें मैंने थोड़ा सा पानी ऐड किया है, इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और इसमें थोड़ा सा मैं चीनी ऐड कर देती हूँ। मैं बूंदी रायता बनाने जा रही हूँ, इसलिए मैंने थोड़ा सा चीनी ऐड किया है। बूंदी रायता में अगर चीनी रहता है तो बहुत अच्छा टेस्ट आता है इसका। तो देखिए मैंने बूंदी भी मिला दिया है। ये बनाना बहुत आसान है। अब इसमें रेड चिली पाउडर ऐड कर दे रही हूँ वन टेबल स्पून और रोस्टेड जीरा पाउडर। तो रायता भी रेडी हो गया है मेरा। बूंदी रायता बनाना बहुत ही आसान है, इसे आप चाहे जब भी बना के आराम से खा सकते हैं। अब बारी आती है रोटी बनाने की। रोटी जब भी मैं बनाती हूँ नीचे टावल रख लेती हूँ, जो ड्राई आटा गिरता है उसी पे गिरता है, मुझे क्लीन करने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता। तो देखिए रोटी मैंने तवा पे डाल दिया है। मैं फुल्का बना रही हूँ रोटी का। देखिए रोटी कितने अच्छे से फूल गई है, तो रोटी भी बन गई है। अभी मैं दिखाती हूँ पनीर भी मेरा बन गया है। ये देखिए कितना अच्छा सा बना है और बहुत ही गाढ़ा बना है। तो पनीर को मैं सर्व कर लेती हूँ। Vegthali बन के रेडी हो गया है फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं। यहाँ पे मेरी दाल फ्राई, matarpaneer, गोभी आलू की भुजिया और रायता, मैंने सैलेड भी काट लिया है, क्यूकम्बर और ऑनियन। और यहाँ पे मैंने मिठाई रख दी है, रोटी मैंने रख दिया है, राइस को रख दिया इस तरह से और अचार रख दिया। Vegthali में जब तक अचार ना हो तब तक अधूरा रहता है। तो देख कर आपको कैसा लग रहा है मेरा ये Vegthali, मुझे कमेंट करके बताइएगा, अपने फ्रेंड लोगों के साथ शेयर करिए। Thank you so much for watching my video friends, bye bye.